इस वीडियो में मैं आप लोगों को brilinta 90 mg tablet के बारे में बताऊंगा, जिसका इस्तेमाल heart attack और stroke से बचाव के लिए किया जाता है। tablet का इस्तेमाल क्या है, tablet से क्या लाभ होता है, इस tablet के क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं लेने के बाद, इस tablet को इस्तेमाल कैसे करना है, यह tablet इस्तेमाल करने के बाद किस प्रकार आपके शरीर पर काम करता है, यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। मैं डॉक्टर सी एस, हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले आइकन को प्रेस करें ताकि हम स्वास्थ्यवर्धक वीडियो जब भी लाएँ तो आपकी मदद हो सके। इस tablet के प्राइस की बात करें तो यह आपको दो सौ अट्ठाईस रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाने वाला tablet है। इस tablet का इस्तेमाल आपको कब करना चाहिए, तो इसके इस्तेमाल में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि heart attack और stroke से बचने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। इस tablet से होने वाले लाभ में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि brilinta 90 mg tablet को उन लोगों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिन्हें हाल ही में heart attack हुआ है या छाती में heart attack से संबंधित तेज दर्द हुआ है, अनस्टेबल एंजाइम और जिन्हें हार्ट में स्टेंट लगे हैं, या ऐसे लोगों को गंभीर हृदय संबंधी समस्याओं जैसे कि heart attack, stroke या स्ट्रेस में खून के थक्के बनने से बचने में मदद करता है। brilinta 90 mg tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। यह blood thinner है। यह नसों और आर्टरी के अंदर ब्लड क्लाट के बनने की रोकथाम करता है। यह आपके शरीर में मुक्त ब्लड फ्लो में मदद करता है, जो heart attack या stroke या deep vein thrombosis या pulmonary embolism को रोकता है। इस दवा का अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करना चाहिए और जीवन शैली में उपयुक्त बदलाव करना चाहिए। यह अक्सर एस्पिरिन की कम डोज के साथ दिया जाता है, जो ब्लड की क्लाटिंग को रोकने में काफ़ी हद तक मदद करता है। brilinta tablet का इस्तेमाल आपको कैसे करना है, तो इसके इस्तेमाल में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस दवा के खुराक और अनुपात की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे दबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। brilinta 90 mg tablet को भोजन के साथ या भूखे पेट भी लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर ये रहता है कि आप इसे एक नियमित समय पर लें तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसकी डोज में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इसकी डोज आपकी समस्या पर निर्भर करेगा, इसलिए जब आप इस tablet का इस्तेमाल करें तो अपने डॉक्टर से एक बार संपर्क करें, उसके बाद ही इस tablet का इस्तेमाल करें। आपके डॉक्टर इसकी डोज आपको निर्धारित करेंगे। brilinta 90 mg tablet लेने के बाद किस प्रकार आपके शरीर में काम करता है, तो इसके काम करने के तरीके में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि brilinta 90 mg tablet antiplatelet दवा होता है। यह प्लेटलेट को चिपकने से बचाकर काम करता है, जिससे नुकसानदायक रक्त के थक्के का निर्माण कम हो जाता है। यह heart attack और stroke के खतरे को काफ़ी हद तक कम कर देता है, जिससे आपको अपने जीवन को जीने में काफ़ी हद तक आसानी मिलती है।
brilinta 90 mg tablet के साइड इफेक्ट में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट लंबे समय तक बने रहते हैं या आपके लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से अवश्य संपर्क करना चाहिए। इस टैबलेट से होने वाले सामान्य साइड इफेक्ट में खून का निकलना और सांस फूलना, यह दो तरह की समस्याएँ आपको हो सकती हैं।
ये।
यह समस्या जब ज़्यादा हो, आपको लगे कि आप इससे परेशान हैं तो आपको अपने डॉक्टर से अवश्य संपर्क करना चाहिए। यह थी brilinta 90 mg tablet के बारे में आवश्यक जानकारी हमारे द्वारा दी गई। यह जानकारी आपको अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, क्योंकि स्वास्थ्यवर्धक वीडियो हमेशा हम लाते रहते हैं जो किसी भी प्रकार आपकी मदद करेगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है इस टैबलेट से संबंधित तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय शुभ हो।